हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 12 naitik siksha, नई जो नैतिक शिक्षा या आदर्श जीवन मूल्य उत्तरा नाम से जो बुक है उसका चैप्टर थ्री के Question Answer. पाठ का नाम है संतुलित जीवन। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको नैतिक शिक्षा की बाकी वीडियोस भी देखनी है लेटेस्ट वाली, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लेना। उसके अलावा एक वेबसाइट बता देता हूं, गूगल पर जाकर ये नाम सर्च कर लेना, C C L chapter dot com. इस वेबसाइट पर आपको हरियाणा बोर्ड के लिए सारा जो स्टडी मटेरियल है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और भी बहुत कुछ है इस वेबसाइट पर, विजिट करके जरूर देखना, बहुत काम आएगी। अब देखते हैं पहला चैप्टर, सॉरी पहला चैप्टर कह रहा हूँ, पहला सेगमेंट है इसका पाठ से। तो इसका प्रश्न नंबर एक है, संतुलित जीवन पाठ में जीवन की विभिन्न परिस्थितियों में किस प्रकार का भाव रखने की प्रेरणा दी गई है। वैसे तो मैं रिकमेंड करूंगा कि मैंने चैप्टर एक्सप्लेनेशन वाली जो वीडियो अपलोड कर रखी है उसको देख लेना, उसमें मैंने बहुत डिटेल में बहुत सारी चीज़ें बता रखी हैं। उसके बाद ही आप Question Answer अटैम्प्ट करना, आपको सारे Question Answer अच्छे से समझ आ जाएंगे फिर, और नहीं तो फिर आप कंफ्यूज रहोगे कि ये क्या बात हो रही है, इसमें ये क्या लिख रखा है, तो कन्फ्यूजन होगा। उसमें मैंने अच्छे से क्लैरिफाई किया हुआ है। अब देखो कौन सा भाव रखने की प्रेरणा दी है हमसे। पूरे पाठ में एक ही बात हो रही थी घूम फिर के कि समभाव रहना है, यानी एक समान भावनाएं रहनी चाहिए, कोई भी स्थिति हमारे साथ बीतती रहे। तो वही चीज़ हमें बतानी है। संतुलित जीवन पाठ में जीवन की विभिन्न परिस्थितियों में सम रहने का भाव, यानी एक समान रहने का भाव रखने की प्रेरणा दी गई है। जीवन में चाहे सफलता मिले या असफलता, अनुकूल परिस्थिति हो या प्रतिकूल परिस्थिति हो, अनुकूल यानी हमारे अनुसार और प्रतिकूल यानी हमारे विपरीत परिस्थिति, हमें अपना धैर्य बनाए रखना चाहिए, हमें अपना उत्साह को नहीं छोड़ना चाहिए और आत्मविश्वास को टूटने नहीं देना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दो, असफलता मिलने पर भी जीवन में हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, पाठ के आधार पर बताइए। यदि हम जीवन में लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल रह जाते हैं तब हमें याद रखना चाहिए कि इस एक असफलता से ही जीवन में आगे बढ़ने के सारे रास्ते बंद नहीं हो गए हैं। यानी कि अभी तो हम जैसे बहुत सारे हैं, हम लोग बहुत चीज़ों में असफल होते हैं, तो ये नहीं सोचना हमको कि हमारी ज़िंदगी अब ख़त्म हो गई, हमारे पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है। हमें अपना धैर्य, उत्साह और आत्मविश्वास बनाए रखना चाहिए। हमें अपनी असफलता में छिपे सफलता के मंत्र, यानी हमारी गलतियां क्या थी, भूल मिस्टेक्स क्या हुई हमसे, उनको पहचान कर फिर से उस लक्ष्य को प्राप्त करने का दृढ़ निश्चय करना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, संतुलित जीवन जीने की प्रेरणा किन पंक्तियों से प्राप्त होती है, वर्णन कीजिए। संतुलित जीवन जीने की प्रेरणा हमें निम्नलिखित पंक्तियों से प्राप्त होती है। पहली पंक्ति है, अनुकूलता प्रतिकूलता में भी सम रह, रहने का भाव बनाओ, यानी एक समान रहने का भाव बनाओ। अनुकूलताओं और प्रतिकूलताओं के इतने आदी ना हो जाओ कि तनिक सी प्रतिकूलता भी विचलित कर दे। यानी कि जो आदि का मतलब होता है कि उसके जो है मतलब नॉर्मल लगे तुमको सारी चीज़ें, कि तुम्हें जो है अगर प्रतिकूलता है तो तुम्हें थोड़ा सा भी फर्क ना पड़े। महान वही है जो दोनों यानी अनुकूलता या प्रतिकूलता में संतुलन बनाकर जीवन यात्रा में आगे बढ़ता रहता है, यानी कि दोनों को बैलेंस करके हमें आगे बढ़ना है। अगला प्रश्न देखते हैं, अनुकूलता प्रतिकूलता में हमें किस प्रकार का संयमित व्यवहार करना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर लेना इसको एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। अनुकूलता में हमारा संयमित व्यवहार कैसा होना चाहिए? यदि परिस्थिति हमारे अनुकूल हो तब हमें अधिक उतावला नहीं होना चाहिए, तब हमें आवश्यकता से अधिक उत्तेजित, प्रसन्न और अति आत्मविश्वासी नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है अगर हमारे फेवर में कंडीशन चल रही हैं। प्रतिकूलता यानी हमारे विपरीत परिस्थिति है तो उस समय हमारा संयमित व्यवहार कैसा होगा? यदि परिस्थिति हमारे प्रतिकूल हो तब हमें अपना धैर्य बनाए रखना चाहिए, हमें अपना उत्साह नहीं छोड़ना चाहिए, हमें सहनशीलता का त्याग नहीं करना चाहिए। सहनशीलता यानी कि पेशेंस रखना जो होता है वो चीज़ है। हमें मन में निराशा, हताशा या उदासी के भाव नहीं पनपने देने चाहिए। ये नहीं लगना चाहिए कि हाँ अब मेरी ज़िंदगी में इस काम से कुछ नहीं होने वाला, सारी उम्मीदें छोड़ बैठो, तो वैसे भाव आपके मन में नहीं आने चाहिए। पाठ के आधार पर योग की परिभाषा बताइए। पाठ के आधार पर हम योग को इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं कि सफलता, यहाँ से जो है पंक्ति स्टार्ट होती है हमारी, सफलता असफलता, सिद्धि असिद्धि, अनुकूलता प्रतिकूलता में समान बुद्धि रखकर उन्हें समत्व भाव से ग्रहण करने यानी मन की क्षमता का नाम ही योग है। यानी कि हमें जो है कोई भी स्थिति हो, कुछ भी हो, हमें हमारे जब हमारे अंदर समत्व भाव, एक समान भाव होंगे, उसी का नाम यहाँ पे योग कहा गया है। अगला जो सेगमेंट आता है, लास्ट क्वेश्चन है, आपकी समझ। मकड़ी के उदाहरण के माध्यम से आप क्या सीखते हैं, अपने विचार प्रकट करें। मकड़ी के उदाहरण के माध्यम से मैंने सीखा, क्या सीखा? अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए हमें दृढ़ निश्चय करना चाहिए। ये कहानी थी ना पाठ में मकड़ी वाली, उसके में से बताना आपको, ठीक है। अपना लक्ष्य प्राप्त करने में यदि हमारा पहला प्रयास असफल रहता है तब हमें दोबारा प्रयास करना चाहिए। हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तब तक प्रयास करते रहना चाहिए जब तक हम उसको प्राप्त ना कर लें। तो इस तरीके से हम जो है, हमने जो है ये बातें मकड़ी के माध्यम से सीखी है, उदाहरण के माध्यम से सीखी है पाठ से, ठीक है। ये थे हमारे क्वेश्चंस। एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं चैप्टर्स के अंदर एक दो, तो वो जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है वो एग्जाम में भी नहीं आएंगे और पढ़ने का भी कोई सेंस नहीं है, वो फालतू के क्वेश्चंस होते हैं। जो जरूरी क्वेश्चन है वो मैं सारे करा देता हूँ आपको वीडियो में। बाकी की वीडियोस भी देखनी है तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से देख लेना। उसके अलावा आपको एक वेबसाइट बता देता हूँ जो कि मैंने बताई थी ऑलरेडी, कि C C L chapter dot com. इस वेबसाइट, ये वाली वेबसाइट है, गूगल पर जाओगे तो ये वेबसाइट मिलेगी। इस वेबसाइट पर आपको बोर्ड के सॉल्यूशन, जो भी बोर्ड है उस बोर्ड का सॉल्यूशन, अब हरियाणा बोर्ड से हरियाणा बोर्ड का सारा सॉल्यूशन, बुक्स के solution, important question, M C Q और सब चीज़ें मिलेंगी जो जो आपको चाहिए होती हैं।
उसके अलावा क्वेश्चन पेपर्स, एडमिशन्स के वगैरह चालू होते हैं कहीं पे, आंसर की, एडमिट कार्ड, जॉब वगैरह, रिजल्ट आए, रिजल्ट, सब चीज़ें मिलेंगी आपको। स्कॉलरशिप आती है यहाँ पे ऊपर की साइड में देखो, स्कॉलरशिप का सेगमेंट भी ऐड कर दिया। बहुत सारी चीज़ें इस वेबसाइट पर अब आ चुकी हैं, आपके ऊपर है, आप विजिट कर लेना, बहुत काम आएगी, याद रखोगे आप भी इस वेबसाइट को। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि ऐसे ही अपडेट आपको अगर चाहिए, ऐसी ही वीडियो चाहिए तो इसी चैनल पर मिलेंगी। उसके साथ में एग्जाम्स की तैयारी वगैरह सब चीज़ें इस चैनल पर कराई जाती हैं, तो सब्सक्राइब कर लेना याद से। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।